हेलो गाइस, आज मैं चल रही हूँ लड्डू बनाने के लिए। तो घी में हमने सूजी डाली है, थोड़ा घी डाला है करीब पचास ग्राम लगभग, और मैंने सूजी एक कप डाल दी है, करीब डेढ़ सौ ग्राम लगभग है ये सूजी। तो मैं इसको चलाती रहूँगी आराम से। ये धीरे धीरे लो फ्लेम पे ही मुझे भूनना है सूजी को, ताकि अच्छी अच्छी सुगंध आए इसमें, खुशबू अच्छी खुशबू आने तक मैं इसको चलाती रहूँगी। बढ़िया। और इसमें अब जाएगा ये बेसन, करीब पचास ग्राम लगभग ये बेसन जाएगा इसमें। इसको भी इसमें मिक्स करना है। तो इससे बेसन डालने से ना खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी और खाने में भी इसका टेस्ट बदल जाएगा। तो इसलिए अब मैं चल रही हूँ चाशनी देखने के लिए। चाशनी हमारी तैयार हो रही है। तो मैं फिर आ गई हूँ इधर बेसन को देखने के लिए, और देखो कितना मिक्स बढ़िया हो गया है। और ये मेरी बची हुई रोटी है, तो इसमें ये बची हुई रोटी थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करना है। तो इसका भी समझ लो टेक्सचर बढ़िया आएगा बची हुई रोटी का। तो मैं बची हुई रोटी को यूज़ कर रही हूँ समझ लो लड्डू के रूप में। और ये कई प्रकार से बची हुई रोटी यूज़ करी जाती है। तो मैंने इसमें बेसन सूजी में मिक्स कर दिया है, तो रोटी की तो आएगी ही नहीं इसमें, मैं बिल्कुल ही आएगा बेसन का टेक्सचर आएगा इसमें। और ये हम डाल रहे हैं कोकोनट, जो बाजार में मिलता है या घर में भी बना सकते हो। तो ये कोकोनट हो गया, हमने मिला लिया, एक एक जगह सारा मिश्रण हो गया है। और ये हमारी चाशनी हो गई। तो मैं चाशनी को ठंडा कर रही हूँ थोड़ा सा। ठंडा करने के बाद हिलाती डुलाती रहूँगी, ठंडा हो जाएगा। फिर ये मिश्रण डाला जाएगा जो मैंने अभी भुना है। तो ये सारा मैंने डाल दिया है। तो मुझको पता है कि ये इलायची पाउडर है, थोड़ा खुशबू आने के लिए थोड़ा अच्छा स्वाद बदल जाता है इससे, इलायची से। और आपको अगर पसंद है डालें, नहीं तो ना डालें। ये मैंने फूड कलर डाला है थोड़ा कलर आने के लिए। देखना कितना बेस्ट हो गया है, बहुत ही परफेक्ट बनेगा। अगर इसी प्रकार से आप बनाएँगे ना तो वाकई ही बार बार कोशिश करेंगे बनाने के लिए। और मैं इसको ठंडा करने के लिए निकाल रही हूँ बर्तन में। इसको ठंडा करके मैं देखो शेप दूंगी, थोड़ा सा चम्मच की मदद से नाप रही हूँ कि मुझको एक साइज के ही बनाने हैं लड्डू। ये हमारा देखो लड्डू का शेप तैयार हो गया है। और इसी प्रकार से मैं आपको और दिखा रही हूँ। बस एक एक चम्मच, ज़्यादा भरना नहीं है, थोड़ा छोटे बड़े तो वो तो अपनी मर्जी है, कितना भी बड़ा बना लो कितना भी छोटा बना लो। तो मैं इतने एक ही चम्मच का आकार दे रही हूँ। और ये हमारे लड्डू सारे तैयार हो चुके हैं। देखना कितने बेस्ट लग रहे, कोई भी नहीं बोलेगा कि इसमें रोटी डली हुई है। आप इतने बनाएंगे ना इसी प्रकार से एक बार तो बहुत ही बेस्ट लगेंगे खाने में, कोई भी पूछेगा कैसे बनाए गए हैं। तो आप इसी प्रकार से प्लीज़ बनाइए, खिलाइए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए, सपोर्ट करिए। बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। बहुत ही अच्छे लड्डू है, प्लीज़ एक बार ज़रूर बनाएँ, खिलाएँ बच्चों को। बहुत ही अच्छे लड्डू हैं, देखने कितना दानेदार लड्डू और इसका कलर भी चेंज हो गया। बहुत ही परफेक्ट लड्डू बनाए गए हैं। लाइक ज़रूर।